नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shivam Divakar, आप देख रहे हैं Shivam Divakar यूट्यूब चैनल। हमने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं और एसएससी वाले बच्चों के लिए भी बनाए हैं, यूपीएससी वालों के लिए भी बनाए हैं और बहुत सारे बच्चों ने ये कहा था, शिवम भाई हिंदी मीडियम के जो बच्चे हैं दृष्टि के, उनका रिव्यू कीजिए। तो आज हम फिर से एक भाई के रूम पे मौजूद हैं और इनके रूम पे हमने खाना भी खाया, बहुत मज़ा आया। और पीछे देख सकते हैं बहुत सारी बुक रखी हुई है, तो बहुत सारे क्वेश्चन जो आपके यहाँ भाई से पूछने वाले हैं और ये वीडियो आपको बेहद पसंद आएगा। इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और कहते हैं कि एक खूबसूरत से पल से किस्सा बन जाता है, कहते हैं एक खूबसूरत से पल से किस्सा बन जाता है। कुछ खास लोग मिलते हैं ज़िंदगी में ऐसे जिनसे कभी ना बिछड़ने वाला रिश्ता बन जाता है। तो शुरुआत करते हैं, सबसे पहले भाई से पूछते हैं, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम धर्मेंद्र सिंह है, मैं मध्य प्रदेश से हूँ।
आप दिल्ली के Mukherjee nagar में कितने दिनों से हैं?
मैं पिछले ढाई तीन साल से Mukherjee nagar Delhi में हूँ।
और कौन से कोचिंग से, जैसा कि अभी आपने बताया था, मैंने आपसे पहले बात की थी, आप दृष्टि से कर रहे हैं?
हाँ, मैं दृष्टि आई ए एस से अपने क्लास कर रहा हूँ।
दृष्टि, जो दृष्टि कोचिंग है, आपने कब ज्वाइन किया था?
मैंने दृष्टि 2018 में ज्वाइन किया था और और
उस टाइम जो आपने उसकी जो फीस थी वो कितनी चुकाई थी?
उस समय मैंने दृष्टि की फ़ीस वन लाख एटी थाउज़ेंड चुकाई थी।
आ, उसमें आपको कितने जो सब्जेक्ट हैं वो पढ़ने को मिले?
सब्जेक्ट तो जो यूपीएससी के होते हैं S T polity geography I R और इसके अलावा सी सेट और एज ए एथिक्स वगैरह सारे सब्जेक्ट होते हैं उसमें, तो उसी के लिए फ़ीस पे की थी।
आपको ऐसा क्यों लगा कि मैं दिल्ली के Mukherjee nagar में जाऊं और वहाँ पे रह के तैयारी करूं?
दिल्ली देश में एक विशेष स्थान रखता है, खासकर एजुकेशन के मामले में। मुझे लगा यूपीएससी के लिए सबसे बेहतर जगह दिल्ली है, तो वहाँ जाकर मुझे आईएएस की क्लास करना चाहिए।
आपका जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है वो कौन सा है?
मेरा ऑप्शनल सब्जेक्ट हिस्ट्री है, क्यों क्योंकि मैंने हिस्ट्री पहले ही पढ़ा है और मुझे हिस्ट्री जब भी पढ़ता हूँ मुझे इंटरेस्टेड लगता है, इसलिए मैंने हिस्ट्री ऑप्शनल लिया। मुझे लगा कि हिस्ट्री लेकर मैं एग्ज़ाम क्वालिफाई कर सकता हूँ, इसलिए मुझे हिस्ट्री ज़्यादा अच्छा लगा।
आपने जो अपनी ग्रेजुएशन है वो कहाँ से कंप्लीट की है?
मैंने अपनी ग्रेजुएशन इंदौर डीएवी कॉलेज से कंप्लीट की है।
जब जैसे कोई नया बच्चा है, उसने अभी दसवीं कंप्लीट कर ली है और उसके बाद बारहवीं कर ली है, जब कोई बच्चा बारहवीं के बाद तैयारी करना चाहता है तो उसे पहले क्या क्या करना पड़ता है? ग्रेजुएशन करनी पड़ती है क्या?
हाँ, ग्रेजुएशन तो कंपलसरी सभी के लिए, उसी के बाद आप किसी फील्ड में जा सकते हो।
यूपीएससी के लिए आप प्रिपरेशन कर सकते हो।
हाँ। हाँ, यूपीएससी के लिए पहले ग्रेजुएशन तो कंपलसरी है।
तो अभी आप यहाँ पे आ, जो आपकी कोचिंग है वो दृष्टि क्या ऑफलाइन चल रही है या ऑनलाइन?
हम्म। अभी फ़िलहाल तो दृष्टि ऑनलाइन चल रहा है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण क्लासें लगभग ऑफ हो चुकी है और दृष्टि जो अपनी सेवाएं दे रहा है वो ऑनलाइन के माध्यम से दे रहा है।
तो क्या आप अभी सेल्फ स्टडी कर रहे हैं?
हाँ, अभी हम लोग सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, क्योंकि क्लासेस भी बंद है और सामने एग्ज़ाम भी एक डेढ़ महीने बाद, तो उस वजह से और कोविड भी है, उस वजह से क्लासेस सारी बंद है और जिनकी क्लासेस चल रही है वो ऑनलाइन चल रही है, बाकी सेल्फ स्टडी कर रहे हैं सारे बच्चे।
कौन से एग्ज़ाम आने वाले हैं आपके?
अभी फ़िलहाल तो यूपीएससी आने वाला है और मैं अभी स्टेट पीसीएस पर फोकस कर रहा हूँ क्योंकि मैंने 2018 का मैथ्स दिया हुआ है उसमें तो मुझे लग रहा है पहले वो कर लेना चाहिए मुझे।
यहाँ आप लगभग कितने घंटे पढ़ते हैं?
मैं अभी फ़िलहाल तो रूम पर आया हूँ बट मैं लाइब्रेरी जाता हूँ डेली का मेरा रूटीन है दस बजे सुबह मॉर्निंग में जाता हूँ और नाइट में नौ दस बजे समथिंग वापस आ जाता हूँ उसके बाद खाना खाकर वही रेस्ट और वही डेली रूटीन।
जब आप दिल्ली के Mukherjee nagar में यहाँ आए, आपको रूम कैसे मिला और इस आपके रूम का रेंट कितना जाता है?
अभी आफ्टर कोविड के बाद तो रूम थोड़े रेंट थोड़े कम हो गए हैं इसमें पाँच छः हज़ार तक रूम मिल जाता बट पहले महँगे थे रूम सात आठ में हम मिलते थे रूम। और ये है कि जब मैं यहाँ आया था तो रूम मिल जाते हैं, बहुत सारे ब्रोकर्स होते हैं और नीचे उनके ऑफिस भी है तो उनसे बात करने पर हमको रूम्स दिलवा देते हैं वो लोग।
यहाँ पे जो आपका जो रूम है, इसके आप रेंट तो देते ही हैं, क्या जो इसका रेंट के साथ साथ जो बिजली का बिल है इसी में इंक्लूड है और पानी का?
नहीं, बिजली का बिल तो ये वाले रूम का हमें हमें अलग से देना पड़ता है, बाकी और दूसरी जगह इंक्लूड भी हो सकता है और वाटर इसी में इंक्लूड है।
एक महीने में आपका टोटल सब मिला के खर्चा कितना आ जाता है लगभग?
मेरा तो आ जाता समथिंग बारह साढ़े बारह और बाकी अदर कोई बच्चा है वो कम में मैनेज कर सकता है, खर्चा सभी का अलग अलग आता है जैसे वो रहता है उसी पर डिपेंड करता है कितना कर पाता है वो खर्चा।
हिंदी मीडियम के लिए जो बेस्ट कोचिंग माना जाता है यूपीएससी के लिए, वो कौन सा है आपके अनुसार?
हम्म। हिंदी मीडियम के लिए तो मैंने अभी तक दृष्टि अच्छा सुना है, इसके अलावा और भी कोचिंग संस्थान है। अभी सुनने में आया है कि संस्कृति आई ए एस भी अभी है बट मैंने अभी दृष्टि से किया ज़्यादा अच्छा वो लगा दृष्टि।
यहाँ पर आपकी बहुत सारी बुक रखी हुई हैं, तो उनमें से आप कौन कौन सी बुक फॉलो करते हैं, कौन कौन सी बुक अभी पढ़ रहे हैं?
हम्म। मैं अभी तो अपना दृष्टि <clears throat> दृष्टि पब्लिकेशंस की बुक पढ़ रहा हूँ प्री के लिए और इसके अलावा मेरे जो प्रिंटेड नोट्स हैं जो क्लास नोट्स है वो बनवाए जाते हैं, मैं उन्हीं को फॉलो करता हूँ क्योंकि सर ने बताया था कि उन नोट्स में सारे आठ दस बुक का सोर्स होता तो मैंने सोचा मतलब मुझे लगा कि वही फॉलो करना चाहिए कि हम क्यों अलग बुक पढ़ें, हम आठ दस बुक अलग क्यों पढ़े जब हमको एक ही बुक एक ही नोट्स में सारा सोर्स मिल जा रहा तो।
ये जो आपकी ये जो नोट्स हैं ये आपने ही बनाए हैं?
हाँ, ये मैंने बनाया, मेरे I R के नोट्स है और मैंने अपनी सेल्फ स्टडी के दौरान बनाई है।
यस राइटिंग आपकी बहुत अच्छी है और आगे भी हैं, आगे भी आपने बनाए हुए हैं, और भी हैं कुछ इसके अलावा?
Thank you. हाँ। इसके अलावा और भी सब्जेक्ट सब्जेक्ट के नोट्स है बट वो अभी मैं नहीं पढ़ रहा हूँ।
जो आपका ये जो लैपटॉप है और बहुत सारी बुक हैं, इनसे आपको क्या मदद मिलती है?
स्टडी में बहुत सारी हेल्प मिल जाती है, बहुत सारी चीज़ें जैसे मैं अभी ऑनलाइन क्लास कर रहा हूँ तो ये लैपटॉप के माध्यम से ही कर पाता हूँ, ज़्यादा मुझे उसमें सहूलियत मिलती है पढ़ने में।
कोई ऐसी बुक, कोई ऐसी बुक जो फॉलो करनी चाहिए बच्चों को?
एनसीईआरटी का कितना महत्व है? बच्चे कहते हैं ज़्यादा एनसीईआरटी पढ़नी चाहिए।
N C R T N C R T मैंने अभी तो नहीं पढ़ी क्योंकि मेरा बेसिक मेरे ख्याल से अच्छा है। मैंने ऑलरेडी पहले पढ़ लिया बहुत कुछ तो मुझे नहीं लगा कि मुझे एन सी आर टी पढ़ना चाहिए। और इसके अलावा जो नोट्स है वो मैं पढ़ लेता हूँ अपने।
वो आप पढ़ते हैं, ठीक है।
हम्म।
तो दोस्तों भाई के रूम पे आके बहुत अच्छा लगा और बहुत सारे बच्चे ये कहते हैं रूम आप ज़रूर दिखाइए। अगर रूम आपको दिखाना चाहें तो बैकग्राउंड में आप देख सकते हैं बहुत सारी बुक्स रखी हुई हैं जो कि ये पढ़ते हैं और ये टेबल हैं, लैपटॉप भी है इनके पास और जो चेयर हैं दो जिन पे हम अभी बैठे हुए हैं, क्योंकि इन्होंने जो रूम यहाँ पे रेंट पे लिया है, जब आप रूम रेंट पे लेते हैं तो सारा सामान आपको खुद खरीदना पड़ता है।
हाँ सारा सामान ख़रीदना पड़ता है हमें यहाँ।
ये सारा आपने ही खरीदा है।
हम्म टेबल चेयर बेड वेड और इसके अलावा जो भी ज़रूरत की चीज़ें लगती हैं।
और आज जब दिल्ली के Mukherjee nagar में आते हैं तो खाने की बड़ी समस्या होती है, तो खाना कैसे बनाते हैं?
हाँ। खाना हाँ दिल्ली के Mukherjee nagar में खासकर Mukherjee nagar में खाने की बड़ी समस्या है स्टूडेंट्स के साथ। बट हमारा ये है कि हम मेरा जो रूम पार्टनर है वो खाना बना देता है और हम वही खाते हैं। बाहर से नहीं खाते हम लोग।
आज बहुत और आज बहुत अच्छा उन्होंने बनाया था, मैंने भी खाया।
हम्म हम्म।
और अगर आपको दिखाना चाहें, एक चारपाई इधर है हमारे पीछे, ठीक है, और पीछे का सामान इनका ज़रूरत का है वो रखा हुआ है। रूम का स्पेस काफ़ी अच्छा है। और यह जो रूम है आ, कितने मंजिल पे है? चार पाँच,
ये टॉप फ्लोर पे है फोर्थ।
और ये चौथी मंजिल पर रहते हैं दोस्तों। अब जब नए बच्चे आते हैं वो चढ़ने में भी कई बार उनको परेशानी हो जाती है, तो डेली उतरते हैं तो प्रैक्टिस हो चुकी है। और रूम आपको दिखाना चाहें हम तो आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे एक चारपाई है जो कि आप कहते हैं स्पेस दिखाइए, और इधर का आप देख सकते हैं यहाँ एक टेबल है और इधर से पूरा बाहर का दिखाई देता है। काफ़ी अच्छा है। इनके यहाँ पे धूप भी आ जाती है, लेकिन कई बच्चे नीचे रहते हैं जो उनको धूप का भी पता नहीं चलता कि आज बाहर क्या हुआ, बारिश हुई है, धूप निकली है या नहीं। और एक चारपाई यहाँ पे है, तो एक भाई इधर रहते हैं और एक इधर रहते हैं। आज इनके रूम पे आके बहुत अच्छा लगा और साथ में खाना भी इन्होंने खिलाया तो बहुत अच्छा लगा और मज़ा आया। और मुझे भी पता चला कि बच्चे यहाँ कैसे खाना बनाते हैं, कितनी मेहनत करते हैं। आप अपने मम्मी पापा को क्या कहना चाहेंगे जिन्होंने आपको यहाँ भेजा?
मैं सबसे पहले अपने मम्मी पापा को धन्यवाद कहना चाहता हूँ कि उन्होंने मुझे दिल्ली में आई ए एस के प्रिपरेशन के लिए भेजा है। और मैं उनसे एक ही बात कहना चाहूँगा कि मैं दो ढाई साल से क्लास कर रहा हूँ। किसी भी चीज़ को करते हैं लंबे संघर्ष के बाद हासिल होती है तो मैं यही कहना चाहूँगा कि वो मुझ पर विश्वास और पेशेंस बनाए रखे, ज़रूर सफल होऊँगा।
जब आप कलेक्टर बन जाएंगे सबसे पहले क्या करेंगे?
इस बारे में तो मैंने अभी कुछ सोचा नहीं है बट जो भी गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी निभा उनको निभाने की कोशिश करूँगा। जो।
आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।